नमस्कार, मैं हूं आर्यन और आप हैं इस समय ARYAN45 EDUCATION पर। तो बात कर लेते हैं bpsc tre3 result merit list को लेकर कुछ लेटेस्ट अपडेट के बारे में। यहाँ से देख सकते हैं answer key जारी नहीं, अभ्यर्थियों को मिल रही merit list. ये क्या चक्कर है देख सकते हैं। आप लोग जानते हैं bpsc tre3 परीक्षा जो है 19 से 22 जुलाई तक समाप्त हो चुकी है, लेकिन एक हफ्ते बाद तक जो है अभी तक ये answer key जो है जारी नहीं की गई है, लेकिन अभ्यर्थियों को जो है merit list जो है मिलने लगे हैं। आप लोग यहाँ से देख सकते हैं merit list की तस्वीर और अभ्यर्थियों को जो है जगह जगह से कॉल भी आ रहे हैं। आपका कुछ ही नंबर से नहीं हो रहा फाइनल रिजल्ट में नाम लाना चाहते हैं तो पैसे भेजिए। यहाँ से भी देख सकते हैं bpsc tre3 शिक्षक बहाली के अभ्यर्थियों को डाटा लीक साथ ही ठगी के लिए कह रहे हैं। शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के तीसरे चरण में रिजल्ट से पहले जो है धांधली चल रही है। झांसा देने के लिए जो है merit list भी भेजा जा रहा है। तो इस संबंध में जो है बीपीएससी ने जो है एक सूचना भी जारी कर दी गई है। यहाँ से देख सकते हैं चेतावनी दी गई है। आयोग को जानकारी प्राप्त हो रही है कि कतिपय कुछ व्यक्तियों द्वारा शिक्षक भर्ती परीक्षा के अभ्यर्थियों को परीक्षा में सफल कराने हेतु राशि की उगाही की जा रही है, ठीक है, यानी राशि की मांग की जा रही है। अभ्यर्थियों को इस सूचना के माध्यम से आश्वस्त किया जाता है कि आयोग की परीक्षा संचालन व्यवस्था अवैध है। अगर कोई धन के बदले किसी अभ्यर्थी को सफल कराने की लालच देता है तो वह अभ्यर्थियों को गुमराह कर राशि ऐंठने की कोशिश कर रहा है। ऐसी घटनाओं को आयोग अत्यंत गंभीरता से लेता है और ऐसे सभी आम नागरिक अभ्यर्थियों एवं उनके अभिभावकों को निम्न चेतावनी देना चाहता है। आयोग के हवाले से कोई भी व्यक्ति किसी परीक्षार्थी को आयोग की परीक्षा में लाभ पहुंचाने की लालच देता है, गुमराह करता है, तो साक्ष्य के साथ ऐसे व्यक्ति का नाम, मोबाइल नंबर इत्यादि तुरंत स्थानीय थाना, आर्थिक अपराध इकाई के आयोग के संपर्क नंबर, यहाँ पे नंबर भी दिया गया है, इस नंबर पर सूचना तुरंत दें। कोई भी अभ्यर्थी या अभिभावक इस तरह के लालच में आकर किसी व्यक्ति को परीक्षाओं में सफल होने के लिए राशि देने के कार्य में लिप्त पाए जाते हैं या इस तरह की अफवाह फैलाने में लिप्त पाए जाते हैं तो वैसे परीक्षार्थियों की अभ्यर्थिता को रद्द करते हुए आयोग को आगामी परीक्षाओं से भी जो है विवर्जित किया जाएगा। साथ ही अभिभावकों पर भी आर्थिक दंड के साथ कड़ी कानूनी कार्रवाई की जाएगी। अभ्यर्थियों की परीक्षाओं में लालच देकर सफल कराने का दावा करने या ऐसी अफवाह फैलाने वाले तत्वों के विरुद्ध बिहार परीक्षा संचालन अधिनियम 1981 की सुसंगत धाराओं के तहत प्राथमिकी दर्ज की जाएगी। इस तरह की घटनाओं के संबंध में आयोग का पक्ष जाने बिना सोशल मीडिया के माध्यम से अभ्यर्थियों को गुमराह करने, अफवाह फैलाने, यूट्यूब चैनल, कोचिंग संस्था या अन्य तत्वों पर कड़ी कानूनी कार्रवाई करने के लिए आयोग जो है स्वतंत्र होगा। कहने का तात्पर्य यह है कि bpsc tre3 का जो एग्ज़ाम जो है समाप्त हो चुका है, answer key जो है बहुत जल्द आने वाली है, ठीक है, और उसके बाद जो है 2 से 3 हफ्ते लगेंगे रिजल्ट के आने में, ठीक है। तो आप लोगों का रिजल्ट भी बहुत जल्द आ जाएगा। तो आप लोग जो है फर्जी merit list के चक्कर में ना पड़ें और अगर आप लोगों को भी कॉल आ रहे हैं तो उस चक्कर में ना पड़ें।
क्योंकि इस मामले से संबंधित जो भी अभिभावक या अभ्यर्थी पाए जाते हैं वहाँ पे जो है उन उन पर जो है कड़ी कार्रवाई की जाएगी। ठीक है, यहाँ से सूचना जारी कर दी गई है। और अब बात कर लेते हैं आरक्षण की। पैंसठ फीसदी आरक्षण को रद्द करने वाले फैसले पर तत्काल रोक, सुप्रीम कोर्ट ने किया इनकार। पटना हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ बिहार सरकार की दस याचिकाओं पर सितंबर में सुनवाई। तो यहाँ से देख सकते हैं खबर। जातियों, अनुसूचित जनजातियों और पिछड़ा वर्ग को शैक्षणिक संस्थानों और सार्वजनिक नौकरियों में पैंसठ फीसदी आरक्षण जो है नहीं मिलेगा। सुप्रीम कोर्ट ने पटना हाईकोर्ट के 20 जून के फैसले पर रोक लगाने से फिलहाल इनकार कर दिया है। हाईकोर्ट ने बिहार सरकार की ओर से शैक्षणिक संस्थानों एवं सार्वजनिक नौकरियों में S C S T O B C का आरक्षण पचास से बढ़ाकर पैंसठ फीसदी करने के फैसले को जो है खारिज कर दिया था, जिसके बाद बिहार सरकार ने शीर्ष अदालत का रुख किया। बिहार सरकार ने जो है सुप्रीम कोर्ट का रुख किया। CJI justice D Y Chandrachud, justice J B Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा की पीठ ने हालांकि हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ नीतीश कुमार सरकार की विशेष अनुमति याचिका पर परीक्षण करने का फैसला किया। पीठ ने कहा, हम इस स्तर पर रोक लगाने के इच्छुक नहीं हैं। हम बिहार सरकार को दस याचिकाओं को सितंबर में अंतिम सुनवाई के लिए सूचीबद्ध करेंगे। बिहार सरकार के वकील श्याम दीवान ने तर्क दिया कि नए कानून के अनुसार बहुत सारे साक्षात्कार चल रहे हैं। उन्होंने छत्तीसगढ़ के एक ऐसे ही मामले का जिक्र किया और कहा कि शीर्ष अदालत ने उस मामले में हाईकोर्ट के आदेश पर रोक लगा दी थी। शीर्ष अदालत ने हालांकि उनकी दलीलों को अनसुना कर दिया, साथ ही फैसले पर रोक लगाने के लिए आवेदन पर नोटिस जारी करने से भी इनकार कर दिया। तो ये है बिहार में आरक्षण को लेकर कुछ अपडेट्स। तो अगर आप लोगों को जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा।